निज्जर पर हमले का तरीका ठीक उसी तरह का है जैसा पिछले साल पंजाबी सिंगर मूसे बाला की हत्या हुई थी मूसे बाला की गाड़ी को भी हमलावरों ने दो तरफ से ब्लॉप कर गोलियों की बॉच्यार कर दी थी और वो तब तक गोल्मिया चलाते गए जब तक उसकी सांसे नहीं रुप गई निजर की हत्या ठीक उसी गुरुद्वारे के पास हुई जिसके बारे में आरोब है कि वहाँ खालिस्तानी नेटवर्ट चलता है खुप्या एजेंसियों के मुताबिक कनेडा के सरे ब्रेम्टंग जैसे इलाकों में 30 से ज़्यादा गुरुद्वारों में खालिस्तानी अलगावादी आतंकी ने अपना नेटवर्ट बना लिया है ये पंजाब से पढ़ने आय चात्रों को टार्गेट करते हैं ये कनेडा में अच्छी नौकरी दिलाने के नाम पर उन्हें खालिस्तानी साजिश में धकेई देते हैं इसके साथ ही ये भी खबर है कि खालिस्तानी आतंकियों को भड़काने के पीछे पाकिस्तान का हाथ है भारत के खलाफ खालिस्तानियों को भड़काने के लिए पाकिस्तान से 30 से ज्यादा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल को रहा है पाकिस्तान के खुफिया एजेंसी ISI और खालिस्तानी आतंग के मिलकर भारत में और पूरी दुनिया में सोशल मीडिया के 30 से ज्यादा प्लेटफॉर्म के जरिये माहौल खराब करने की कोशिश में जुटे हैं भारती एजेंसी 30 से ज्यादा प्लेटफॉर्म पर नजर रख रही है सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पाकिस्तान से चल रहे हैं जिसमें पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI का बड़ा हाथ है